उनतालीस साल के किशन पाल एनसीआर की सड़कों पर बाइक टैक्सी चलाने वाले कई ड्राइवरों में से हैं। दिल्ली सरकार ने बाइक टैक्सी पर रोक लगा दी है। दिल्ली परिवहन विभाग का तर्क है कि यहाँ दोपहिया वाहनों का टैक्सी में रजिस्ट्रेशन नहीं होता है। ऐसे में निजी दोपहिया वाहन का कमर्शियल प्रयोग नहीं किया जा सकता। इसके बाद किशन जैसे ड्राइवरों को अपना भविष्य अंधेरे में दिख रहा है।
अब सरकार कुछ रोजगार देगी? हम जैसे लोगों को सरकार कुछ और कुछ सोचा रोजगार देने के लिए?
बबलू भी Bike Taxi Driver हैं। वो कार नहीं खरीद सकते, लिहाजा उन्होंने टू व्हीलर खरीदा और दिल्ली में प्रमुख कैब एग्रीगेटर्स के लिए ड्राइविंग शुरू कर दी। अब उन्हें कमाने का कोई और तरीका नहीं दिख रहा।
छोटे लेवल के जो लड़के हैं जिनके पास अपनी छोटी बाइक होती है छोटी, क्योंकि वो उन्हीं में अपने मैनेज कर सकते हैं, उनके पास ज़्यादा बड़ी गाड़ियाँ तो होती नहीं, तो वो उसी पे थोड़ा डिपेंडेंट रहते हैं अपनी अर्निंग के लिए।
दिल्ली में मुसाफिर भी सरकार के फैसले से नाखुश हैं।
रैपिडो ओला से काफ़ी लोगों को जॉब मिली है। अगर उसे बंद करेंगे तो काफ़ी लोगों का जॉब जाने का खतरा रहेगा। और एक तरह से यंग होने के नाते मेरा तो यही कहना है कि एक तरह से बंद नहीं करना चाहिए। उससे काफ़ी लोगों को जॉब मिला है।
शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जाने के लिए, ठीक है, एक दो आदमी सवारी के लिए ये बहुत अच्छा है। और आ, मतलब कोई भी और भी जगह है जहाँ पर फोर व्हीलर नहीं जा सकता है तो वहाँ पर बाइक्स वगैरह ये सब ठीक है।
दिल्ली परिवहन विभाग ने 19 फरवरी को सार्वजनिक नोटिस के जरिए आगाह किया था कि वाणिज्यिक वाहनों के रूप में निजी दुपहिया वाहनों का इस्तेमाल मोटर वाहन अधिनियम 1988 का उल्लंघन है। ऐसा करने पर सर्विस देने वाली कंपनी के साथ-साथ ड्राइवरों को जुर्माना भरना पड़ सकता है। नोटिस के बाद दिल्ली सरकार के परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने सोमवार को ट्वीट किया कि दो, तीन और चार पहिया वाहनों के लिए एग्रीगेटर नीति अपने अंतिम चरण में है और जल्द ही इसे लागू कर दिया जाएगा।